ओम शांति। जो सृष्टि के आदि मध्य अंत को जान जाए, इससे जास्ती समझदार तो कोई हो नहीं सकता। तुमको अभी जो समझ मिलती है ये फिर वहां नहीं होगी। माना हम ज्ञान से ना अपनी जीवन को इतना वंडरफुल बना सकते हैं, लेकिन अगर आप समझ से चलते हो तो। लेकिन कहीं ज्ञान से अपना जीवन वंडरफुल नहीं बना पाते क्योंकि ज्ञान को सही तरह से समझ नहीं पाते। ज्ञान जीवन के लिए है, सिर्फ सुनाने के लिए नहीं है। ये जीवन में धारणा करने के लिए है। बहुत से ऐसी भ्रांतियां हैं कई उनको, उन भ्रांतियों से जब तक बुद्धि वहां तक नहीं पहुंचती तो ज्ञान भी एक्यूरेट समझ में नहीं आता है। वरना तो बाप को अगर जान लिया, पहचान लिया, संशय नहीं आ सकता, आपके अंदर उठ ही नहीं सकता कि ये क्यों, ये क्या, ये कैसे। आपने Baba को जान लिया, आपने Drama को जान लिया, इनको जब जान लेते हैं ना आत्माएं, आसपास होने वाली हर परिस्थिति के बारे में अपने आप अनुमान लगने लगता है और स्थिति बनी रहती है। लेकिन अगर जानते नहीं है, पहचानते नहीं है, समझते नहीं है, तो फिर अनुमान ही लगाते रहते हैं और उस अनुमान में बुद्धि भटकती रहती है। अभी जो हमें ज्ञान मिल रहा है ना, इतना समझदार बना दिया Baba ने कि जबरदस्त, क्या कहने, इतना समझदार। ये सोच के ही बड़ा होता है कि क्या बना दिया उन्होंने। जो चिंतन करने से आपको दिल होल होता हो, दिल शिकस्ती आती हो, ऐसा चिंतन ही खत्म, ऐसे चिंतन का पॉइंट ही खत्म हो गया जीवन में, तो क्या हो गया? माना समझदारी आ गई ना। समझदारी क्या है? समझदारी यही है कि आपको हर चीज में हर चीज का ज्ञान भी होता जाता है। ज्ञानी उसी को कहते हैं। अगर आप मूंझते रहेंगे किसी भी पॉइंट पर, चाहे आपके अपने जीवन उसमें है, किसी भी चीज के लिए आप मूंझते रहेंगे, आप परेशान रहेंगे। चाहे आप शरीर को ले लो, चाहे आत्मा को ले लो, चाहे इससे जुड़े हुए देहधारियों को ले लो, चाहे वस्तु वैभव कोई भी साधन को ले लो, अगर आपको समझ में आ गया, है ना, आज समझदार पे आप जरूर सोचना क्या है ये समझदारी। अब हम कहते हैं हमसे ये भूल हुई, ठीक है, समझ आ गई ना, समझ आ गई ना, इसका मतलब आपको समझ आ गई, अगेन नहीं होने वाली है, क्योंकि आपको समझ आ गई। लेकिन अगर हम कहते हैं हमसे ये भूल हुई लेकिन उसका कारण ये है, कोई और भी इन्वॉल्व है, उसकी वजह से मेरे अंदर ये गलतियां हुई है, तो इसका मतलब आपको समझ नहीं आई है। क्योंकि किसी को भी ब्लेम करना, व्यक्ति, वस्तु, वैभव या प्रकृति, किसी को भी ब्लेम अगर आपने किया अपनी गलती के लिए तो आप समझदार नहीं है। समझ माना आपको ये तक पता चल गया है कि आपके कर्मों का बंधन क्या है और आपके कर्म संबंध कैसे बनते हैं, आपका हिसाब किताब कैसे बनता है, चौरासी जन्मों का चक्र क्या है, सृष्टि का आदि मध्य अंत क्या है और अब क्या आने वाला है, क्या चल रहा है। जब ये सारी चीजें बुद्धि में रहती हैं और प्रैक्टिकल जीवन में यूज करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी जगह पर आप उलझ सकते हैं। कहीं पर भी उलझना, कहीं पर भी कुछ भी होना, उसका एकमात्र कारण समझ की कमी ही होती है। और जब हम समझदार हो जाते हैं, जैसे आज हमें ये भी पता है कि चौरासी जन्म होते हैं, पांच हजार वर्ष का चक्र होता है, इसका आदि क्या था वो भी पता है, सतयुग कैसे स्थापन हुआ था वो भी पता है, कलयुग है, कलयुग का अंत आना है और समय प्रति समय क्या-क्या सीन आने वाले हैं ये भी पता है। तो आप सोचो हम कितने समझदार होने चाहिए। मुंझाई सा ही नहीं सकती किसी भी पॉइंट पर या किसी भी बात पर या किसी व्यक्ति की किसी भी कर्म शैली पर। उसे कहते हैं समझदार। आज हमें संगम पर जो समझ मिली है ये ना सतयुग में रहेगी, ना त्रेता, ना द्वापर, ना कलयुग। और इसी समझ के पिछाड़ी यही इच्छा रहेगी कि भगवान मिले और उसके मिलने के बाद जो हमें मिल रहा है ना इस समय, ये आत्मा में स्टोर होगा। इसे हम बार बार कहते हैं, इसी मिलन के लिए आप भगवान से मिलने की पुकार करते रहेंगे और फिर कहेंगे आप आएंगे ना तो हम ऐसा करेंगे, आप आएंगे ना तो हम ये स्थूल चीजें सारी छोड़ देंगे, आप आएंगे ना तो हम सब कुछ सरेंडर कर देंगे, आप आएंगे ना तो हम अपना वारिस बना लेंगे, आप आएंगे ना, ऐसे ऐसे कह कह के पता नहीं कितने वायदे कर डालते हैं। और जब वो आते हैं तो उन्हें ही अपने घर के समाचार सुनाने लग जाते हैं, अपने कर्मों का बनाया हुआ बंधन दिखाने लग जाते हैं। अब तो आ गए, अभी तो वो ट्वेंटी फोर आवर आपके साथ रह सकते हैं, पर हम उन्हें क्या दिखाते हैं? कमजोरियां। वो नहीं समझ पाते जो वो समझाना चाहते हैं। माना संगम युग पर जितना समझदार हम बन सकते हैं, इससे और किसी समय में हम समझदार नहीं बनते। और जो डायरेक्ट परमात्मा द्वारा इसे पालना लेते हैं तो इससे जास्ती समझदार कोई हो नहीं सकता। तुमको अभी जो समझ मिली है, समझ मिलती है ना, ये फिर वहां नहीं होगी।
इस पॉइंट पर जरूर रुक जाना चाहिए कि आज जो मिल रहा है वो कल में नहीं होगा, उसकी भले प्रारब्ध कितने हीरे ज्वारातों के साथ क्यों ना हो, लेकिन बाप नहीं होगा, उसकी छत्र छाया नहीं होगी। भले सुख की दुनिया होगी, घूमो फिरो मौज करो जो मर्जी करो, दुख नहीं होगा मालूम है, पर पालना नहीं होगी, क्योंकि आपको ऐसे छोड़ दिया है, जाओ खेलो कूदो घूमो फिरो, वो अलग तरह का सुख है। लेकिन ये जो सुख है ना, इसके आगे सारे सुख माना साधनों के सुख बहुत फीके हैं। ये आत्मा को संगम पर रियलाइज होना ही चाहिए। अच्छा, ओम शांति।